अब अब आई एक हिला देने वाली खबर एपल स्टोर में हो गई बहुत बड़ी चोरी चोरों के इस पैतरे से पुलिस का घूम गया सिर 436 आईफोन लेकर चोर हुए फरार एपल स्टोर से कुल 4 करोड का माल साफ भारत में दो दिन पहले ही खुला है देश का पहला एपल स्टोर विब सिरीज मने हीश्ट के तरच पर अमेरिका में एक एपल स्टोर में चोरी की बड़ी वारदात को अंजाम दिया गया चोर एपल स्टोर के साथ लगती कॉफी शॉप में खुशे और फिर वहां से स्टोर के बातरूम तक पहुँच गए चोरों ने 436 आईफोन पर हाथ साफ कर दिया है जिनकी कीमत 4 करोन रुपे बताई जा रही है गटना अमेरिका के सियेटल में हुई है पुलिस का मानना है कि चोरों ने पूरी प्लैनिंग कर इस गटना को अंजाम दिया उनके पास एप पलिस टोर के साथ ही मौल की बिल्डिंगी भी चप्पे चप्पे की जानकारी थी मनी कंट्रोल की रिपोर्ट की अनुसार मामले की जानकारी कॉफी शौप के सीओ माइक एटिनसन ने सोशल मेडिया के माध्यम से नी अब पुलिस मामले की जांच में जुटी है माइक ने कहा इस चोरी के बाद अब कॉफी शॉप के ताले बदलने पड़े हैं इस पर उनके करीब 74,000 रुपे खर्च हुए उनका कहना है कि उन्होंने सोचा नहीं था कि उनकी शॉप का ऐसा इस्तिमाल होगा चोरों ने सबसे पहले पलिस स्टोर में 60 कॉफी शॉप के ताले तोड़े और उसमें घुसे कॉफी शॉप की दीवार के साथ ही बाद रूम है सीटल की लोकल न्यूज चैनल किंग 5 न्यूज की मताबिक चोरों ने पहले सीटल कॉफी शॉप में सेंद लगाई फिर परिस्टोर के पिछले कमरे तक पहुँचने के लिए बादरूम के दिवार पर छेट कर दिया और रिस्टोर में खुस गए